आप देख रहे हैं WLBS News चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
बता दिया कि आप पीएचडी कर रही हैं और थेरवाद ट्रेडिशन पे आप पीएचडी कर रही हैं। तो मैं सबसे पहले तो आपसे यही जानना चाहता हूँ कि अभी Varshavas चल रहा है, तो Varshavas में जो है, Varshavas क्या है मैं ये पहले जानूँगा। और Varshavas में जो महिलाएं हैं, हमारी जो महिलाएं जो buddhism को फॉलो करती हैं, मेरे ख्याल से फॉलो करती हैं, अब करती हैं या नहीं करती वो आप ही बताएंगी। तो वो लोग Varshavas को उपास भी बोलती हैं, तो इसके बारे में मैं जानना चाहूँगा कि Varshavas क्या होता है।
थैंक यू दादा। Varshavas जो वर्ड है, मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करती हूँ कि जो Varshavas जो वर्ड है ये सिर्फ भिक्षु और भिक्षुणी के लिए होता है, ना कि उपासक उपासिकाओं के लिए। जो गृहस्थ हैं उनके लिए ये बिल्कुल भी वर्ड नहीं दिए हैं। जो हमारे भिक्षु रहते हैं वो 227 शील का पालन करते हैं, जो भिक्षुनियाँ रहती है 311 शीलों का पालन करती है। तो ये लोग क्या करते हैं कि चंग बस जाते रहते अपनी शिक्षा, जो धर्म की शिक्षा है, जो भगवान Buddha की जो टीचिंग्स है उसको दूर दूर तक फैलाते हैं। तो तथागत ने यही बोला था कि चरत भिक्खवे चारिकंग, तो मतलब भिक्षु जाइए, चारों दिशाओं में जाइए और धर्म का प्रचार प्रसार कीजिए। तो ये क्या होता था Varshavas के टाइम जो होता है, जब अभी देख रहे कि तो 3 महीने जो रेनी सीजन होता है, इस टाइम बहुत तेज बारिश होती है, कहीं बाढ़ आ जाती है, ठीक है। और इस टाइम क्या होता है, प्रजनन बहुत होता है, जो छोटे छोटे नन्हे नन्हे जीव हैं वो प्रजनन की उनकी स्टेज रहती है। तो क्या होता है कि कई भिक्षुओं की डेथ हो जाती है बाढ़ में, या इतना तेज नदी का बहाव आ जाता है, या कोई सांप वगैरह काट लेता है, या बहुत सारे छोटे छोटे जीव मर जाते हैं। तब भगवान Buddha ने कहा कि नहीं भिक्षुओं भिक्षुनियों, आप लोगों को एक जगह आवास करना है Varshavas के टाइम। तो ये क्या करते हैं, भिक्षु लोग विहारों में रहते हैं। आप देखिएगा कि 3 महीने के लिए भिक्षु लोग जो अपनी आषाढ़ पूर्णिमा से लेके शरद पूर्णिमा तक ये लोग क्या करते हैं, एक विहार में रहते हैं और वहाँ पे जो ग्रंथ है, जो त्रिपिटक है, उसको पढ़ते भी हैं और जो उपासक उपासिकाएं हैं इनके पास जाते हैं, उनसे शील लेते हैं और क्या करते हैं कि धर्म को गहन से अध्ययन करते हैं, उनसे सुनते हैं। तो Varshavas का मतलब है वर्षा के दौरान एक जगह आवास करना। और जो उपासक उपासिकाएं हैं उनके लिए भगवान Buddha ने उपोसथ करने के लिए कहा है। उपोसथ, उपोसथ का मतलब है अष्टशील का पालन करना। भिक्षु और भिक्षुनी 12 महीने कौन 227 सील और भिक्षु लोग और 311 भिक्षुनी लोग पालन करती। बट जो हम गृहस्थ है, उपासक उपासिकाएं हैं, हमें क्या करना है, हमें अष्टशील लेना है। अष्टशील क्या होता है? पंचशील आप जानते हैं। पहला शील पाणातिपाता वेरमणि सिक्खापदं समाधियामि, किसी भी प्राणी की हिंसा नहीं करूंगा।
दूसरा अदिन्ना दाना वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, चोरी नहीं करूँगा।
हम्म।
तीसरा कामेसु मिच्छाचारा वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, मतलब व्यभिचार नहीं करूँगा। बट जब हम उपोसथ धारण करते हैं तो इसका मीनिंग हो जाता है अब्रह्मचर्य।
हम्म।
अब ये बदल जाएगा, क्या हो जाएगा?
पारिवारिक।
अब्रह्मचर्य वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, आज मैं ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा।
अच्छा।
जब जब हम उपोसथ उपोसथ करते हैं तब हमें ब्रह्मचर्य का पालन करना है।
अच्छा, जब हम उपोसथ लेते हैं। अच्छा अच्छा अच्छा।
फिर उसके बाद जो होता है मूसावादा वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी। मूसावादा के अंदर भी चार बातें आती है कि हमें पिशुना वाचा, फरूसा वाचा, संफलापा। इसका मीनिंग ये है कि हमें जो हम जो करते चुगली वो नहीं करना है।
हम्म हम्म। अच्छा।
अननेसेसरी जो टॉक करते हैं कि मतलब पीठ पीछे किसी की हम चुगली कर रहे हैं, वो बुराई नहीं करना है इस दिन।
किसी की बुराई करना
कठोर वाणी का कभी नहीं करना चाहिए, बट स्पेशली उपोसथ के दिन उसे शुद्ध तरीके से करना है हमें।
इस दिन क्या है, वो कभी नहीं करना।
और इस दिन किसी से कठोर वाणी नहीं बोलना है, कड़वे वचन नहीं बोलने हैं। ये जो है फरू। और फिर एक जो है ना कि कई बार होता है हम गप्पे मारने बैठ जाते हैं सीरियल की बातों में लेके, जिसमें कोई व्यर्थ ही है हो रही बातें, कोई ज्ञान की बातें नहीं हो रही है, तो वो बातें भी हमें नहीं करना है। तो इतना ही गहरा शील है। मूसावादा झूठ तो नहीं बोलना है, तो बहुत सजगता के साथ हमें करना है। फिर है सूरा मेरे मज्ज पमाद ठाना वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, मतलब किसी भी प्रकार के नशीले मादक द्रव्यों का सेवन नहीं करना है। कई लोग ड्रिंक दारू को बोलते हैं हम किसके दवा के फॉर्म में ले रहे हैं, ये भी नहीं करना है।
हम्म हम्म।
फिर विकाल भोजन वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी, ये छठवां सील है।
विकाल मतलब?
विकाल मतलब देखिए जो रात के बारह बजे से लेके दोपहर के बारह बजे को, इसको हम कहते हैं काल। और ये दोपहर के बारह बजे के बाद का जो टाइम हो जाता है वी काल।
अच्छा।
तो भिक्षु लोग क्या करते हैं, चाहे भिक्षु है चाहे भिक्षुनी है, वो लोग आप देखिएगा बारह बजे के पहले वो खाना खाते हैं
मतलब दोपहर के बाद।
कि बारह बजे के पहले हमें भोजन लेना है। और दोपहर के बारह बजे के पहले हमें कोशिश करना है कि हम अपने अष्टशील भी ले लें।
अच्छा।
ऐसे नहीं कि भोजन होने के बाद बारह बजे के बाद हम अष्टशील ले रहे हैं, नहीं, बारह बजे के बाद हम अष्टशील नहीं लेते हैं, बारह बजे के पहले हमें अष्टशील लेना है। तो छठवां जो शील है कि बारह बजे के बाद मैं भोजन नहीं लूँगा।
हम्म।
तो आपको उसमें जैसे दूध की चाय भी नहीं लेना है शाम को, कवलिक आहार मतलब चबाने वाला आहार भी नहीं लेना है आपको।
अच्छा।
आप लिक्विड में क्या ले सकते हैं, जूस ले सकते हैं, वो भी एकदम छना हुआ होना चाहिए।
मतलब ऐसा क्यों, उसका रीजन क्या है?
उसका रीज़न ये है कि आप इस दिन क्या, आपको इस दिन अपनी जो है विपश्यना जगानी है, विपश्यना करना है, आनापान करना है। अपने जो एक पेट को जो भगवान बुद्ध ने बोला एक हिस्सा हमेशा खाली रहना चाहिए, एक चौथाई हिस्सा। तो इस दिन क्या होता है कि हम एक भिक्षु और भिक्षुनी की तरह जीवन जीते हैं। उपोसथ के दिन हम एक अरहंत भिक्षु जैसा अपना जीवन जीता है, एक अरहंत भिक्षुनी कैसा अपना जीवन जीती है, उसकी तरह हम जीवन जीते हैं।
हम्म।
तो एक दिन हम ये करते हैं, जिस दिन हमारा उपोसथ रहता है तो हम उस दिन शाम को कवलिक चबाने वाला आहार नहीं लेते, पर जिनकी तबीयत खराब है और जो प्रेग्नेंट है वो भोजन ले सकती है। कठोरता मध्यम मार्गों को अपनाने बोला है, बट जो लोग ले सकते हैं, काली चाय ले सकते हैं, शहद ले सकते हैं, गुड़ ले सकते हैं, घी ले सकते हैं थोड़ा थोड़ा, तो ये आप शाम को ले सकते हैं। फिर उसके बाद होता है नच, ये सातवां शील है, नच गीत वादित विसुक दसनंग। नच, नाच, गाना, खेल, तमाशे, इन सबसे दूर रहूँगा। ना ही आप इसको सुनेंगे ना देखेंगे। अब मैं कहीं मार्केट में जा रही हूँ, कहीं मुझे गाने सुनाई दे रहा है, मैं अपनी इंद्रियों को उसमें रमाऊंगी नहीं। उसको अब जैसे गाना सुना तो अपन रिएक्ट करने लगते हैं, सुनने लगते हैं, इंजॉय करने, हाँ गाने भी लगते गुनगुना, तो उस टाइम हम एक संयमित जीवन जिएंगे।
गाने और गाने भी लगते हैं।
उस, उस दिन हम ये करेंगे, नच गीत वादित विसुक दसनंग माला गंध विलेपन धारन मंडन विभूष ठाना वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी। इस दिन हम, मैंने बताया एक भिक्षु की तरह, भिक्षुनी की तरह जीवन जीते हैं, तो हम जैसे साज सज्जा नहीं करेंगे, बहुत ज़्यादा जैसे मेकअप करते हैं, काजल लगाते हैं, हाँ सुगंधित नहीं लगाएंगे, और ज़्यादातर जो एक्स्ट्रा जैसे लेडीज़ लोग मेकअप करती, लिपस्टिक करती है, इस तरह के ऑर्नामेंट्स भी नहीं पहनते हैं।
हाँ, या सुगंधित। हाँ।
जैसे मैं नहीं वियर करती हूँ, बट जब कंटिन्यू करती हूँ, शिविर, शिविर जाती हूँ तब, नहीं तो जब मेरा उपोसथ रहता है तो मैं उस दिन जो है नॉर्मल लड़की जैसे एक भिक्षुनी रहती है उस तरह से जीवन यापन करते हैं। बट हम गृहस्थ है तो आप मंगलसूत्र वगैरह जो आपको पहनना है आप पहन सकते हैं, बट ये कि मेकअप आप यूज़ नहीं करते हैं। जैसे हम शादियों में जाते कितना तैयार होते हैं, वैसे हम तैयार नहीं होते हैं। नॉ
मतलब श्रृंगार करने का मतलब मनाही है सिर्फ जिस दिन आप उपवासत रहते हैं।
उपोसथ है सिर्फ उस दिन। ये हमारा सातवां शील है। और आठवां शील है उच्चा शयना महाशयना वेरमणि सिक्खा पदंग समाधियामी। आप जो मेरे सोफे देख रहे हैं ये बहुत मुलायम, मुलायमदायक नहीं है। हमें इस दिन जो उपोसथ के दिन कोशिश करना है कि ज़मीन पे हम लोग बैठे, या इसका रीज़न ये है कि हमें बहुत एकदम नरम मुलायमदार जो गद्दे उस पे हमें नहीं बैठना है, ना ही सोना है। बहुत कंफर्टेबल नहीं होना चाहिए हमारा आसन। और तो ये हमारा आठवां शील है। तो उपोसथ के दिन हम लोग अष्टशील धारण करते हैं। तो जो उपासिकाएं हैं या उपासक है, जो तीन महीने ये जो Varshavas का टाइम चल रहा है, अगर आप चाहते हैं उपोसथ करना तो आप कीजिए। आप लोग Varshavas नहीं करते, आप लोग उपोसथ धारण करते हैं और आप भिक्षुओं से, भिक्षुनियों से अष्टशील लेते हैं और डेली आप अष्टशील लेते हैं। और ये उपोसथ है, हमें इसे बारह महीने करना चाहिए। भगवान Buddha ने बताया है विनय पिटक में जब आप पढ़िएगा तो उसमें बताया है गृहस्थ और गृह जो उपासक उपासिकाओं के लिए कि जो पूर्णिमा होती है, पूर्णिमा का दिन चतुर्दशी, अमावस्या के एक दिन पहले जब आप देखिएगा कैलेंडर में उसमें लिखा रहता है अमावस्या पार प्रारंभ।
हम्म।
जिस दिन अमावस्या प्रारंभ हो जाती है उसको हम चतुर्दशी कहते हैं।
अच्छा।
चतुर्दशी और अष्टमी, दो अष्टमी पड़ती है। पार्शियल मून जो कहते हैं, न्यू मून, और जो फुल मून रहता है, इस दिन हमें उपोसथ करना चाहिए, हमें अष्टशील लेना है।
मैं थोड़ा सा मैं ये बीच में जानना चाहता हूँ। मैं भी सोचता हूँ कि पूर्णिमा या अमावस्या कब है। यदि हम कैलेंडर में देखना चाहें तो उसमें कैसे समझ पाएंगे थोड़ा सा दर्शकों को जानने के लिए, और मैं खुद नहीं जानता हूँ। जैसे यहाँ पूर्णिमा कब है, क्योंकि हम हम भी चाहते हैं कि जैसे आपने बताया ना उपोसथ रहना, ये कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कि वो एक दिन की बात नहीं है, हम कम से कम प्रैक्टिस करें कि आज हम ऐसा रह लें, क्योंकि हमारी जो दिनचर्या भागा दौड़ में कहीं ना कहीं हम लोग अपने जो जीवन को अच्छे से नहीं बिता पाते मजबूरी बस, तो कम से कम हम एक दिन ऐसा जब उपवासत रहेंगे तो धीरे धीरे प्रैक्टिस करके हम पूरे बारह महीने ऐसा कर सकते हैं। अमावस्या कब आ रही है या पूर्णिमा कब आ रही है, चतुर्दशी का क्या है, तो कैसे हमारे जो दर्शक जाना जानेंगे कैलेंडर?
पहली बात, ये जो कैलेंडर आप लोग देख रहे हैं, ठीक है, ये जो कैलेंडर है ये महाराष्ट्रियन कैलेंडर है, ठीक है। इसमें प्रॉपर दिया गया है कि Varshavas की डेज भी दिए, इसमें प्रॉपर लिखा गया है कि श्रावण अमावस्या, तो अमावस्या एंड इसमें दिखा है, उसके एक दिन पहले लिखा है अमावस्या प्रारंभ। तो चतुर्दशी मतलब जो फोर्टीन्थ डे होता है वो होती है चतुर्दशी।
अच्छा, जो चौदहवां दिन होता है।
हाँ, चौदहवां दिन होता है वो है चतुर्दशी। बट पूर्णिमा जो होगी, जिस दिन की पूर्णिमा लिखी है, जैसे बीस तारीख की इसमें लिखी है पूर्णिमा, भाद्रपद पूर्णिमा मतलब पंद्रहवा दिन वो रहेगा।
अच्छा। हम्म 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 हम्म,
और अष्टमी जो होती है वो पार्शियल रहता है, तो इसमें लिखी होगी कि अष्टमी दी होगी, ये दी है अष्टमी चौदह तारीख की उपोसथ।
अच्छा, ये कौन सा महीने का आप देख रहे हैं?
ये सितंबर का ही है, ये चौदह, ये चौदह तारीख को ही अमा अष्टमी है और इसमें लिखा भी है उपोसथ।
मतलब सितंबर, ओके, ठीक है।
तो अब मैं जनरली महाराष्ट्रियन कैलेंडर प्रेफर करती हूँ जो भिक्षु लोग बनाते हैं और इसमें डेट दी रहती है।
तो जो लोग buddhism को फॉलो करते हैं तो कम से कम उनको ऐसे कैलेंडर रखना चाहिए।
हाँ, कैलेंडर रखने चाहिए जिन्हें उपोसथ करना है। आपने एक बात बहुत अच्छी बोली कि हम उपोसथ क्यों करते हैं। क्या होता है?